सब्सक्राइब कीजिए दर टेक्षो चैनल को और बेला आइकन को दवाईए सबसे पहले वीडियो की नूटिफिकेशन पाने के लिए नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से दर टेक्षो के एक नए एपिसोड में इस एपिसोड में मैं आपके साथ बात करूंगा M.I.U.I.9 के बारे में तो जैसा कि काफे सारे लोग जानते हैं कि M.I.U.I.9 जो यह इंड्रोल होना स्टार्ट कर दिया है सामने की डिवाइस में तो मैं इसी वीडियो मुष्ट के बारे में बात करूंगा तो बिना टाइम गवाइच लिए शुरू करते हैं तो यहां पर पहले बात करते हैं इसके अनिमेशन की जो की जीए गए इसमें जैसे कि मैं कैमरा काप खोलता हूँ और इसको बंद करता हूँ तो यहां पर जो इसका है और यहां पर जो इसका है मेसेजिंग का है और यहां पर आपका एक गैलरी है गैलरी में आप देखेंगे हलका सा सूरज उठता हुआ अज़र आएगा अगर आप बंद करेंगे इसको यही सब नया है और इसका नया शीचर हम बता रहे हैं अगर आप Redmi Redmi का MIUI 8 यूज़ करते होंगे तो आपको पता होगा कि इसमें आपको Screen Recorder नहीं मिलता था लेकिन MIUI 9 में आपको Screen Recorder में मिल जाता है हालागि अभी हम इस रिकार्ड करके दिखाएंगे नहीं इसको यह आपको Tool Section में मिल जाएगा यह एक बहुत ही अच्छा नहीं फिचर है और अब बात करते हैं इसके जो सबसे बड़ा में हाइलाइट है Split Screen का तो कुछ आप्स कोल लेता हूँ मैं पहले से जैसे Play Store हो गया रहा हो गया तो आपको यह Function की पे एक बार Tap करना पड़कर Tap करते हैं Split Screen में जाना चाहते हैं तो यहां पर उदखर Split Screen पे क्लिक करना होगा और यहां पर Drag करना होगा जो आप करना चाहते हैं जो आप Split Screen में जाना चाहते हैं लेकिन हाला कि यहां पर सभी आप जो है वो support नहीं करते हैं कुछ करते हैं कुछ नहीं करते हैं यह थोड़ा सा disadvantage रहेगा जैसे यह setting रहा रहे गया और आपको यहां पर tap करना है तो यहां पर tap करना पड़ेगा एक जो यह green का लगा दिखा है अगर आप tap करते हैं तो यहां पर new जाएगा और यहां पर exit कर सकते हैं यह था इसका सबसे बड़ा main highlight feature था और एक बात यहां पर दोस्तों जो यह gap है यह बहुत ही कम कर दिया गया है पहले के tool ना में जो कि अच्छा है और यह जो अपने पहले ही सुना था कि lightning fast यह जो है पुरंत खूल जगा टैप कि यह open हो गया जैसे gallery tap की open हो गया ऐसे message नी tap की open हो गया camera tap की open हो गया यह बहुत ही fast process है और एक application की बात करें यहां पर यह जो MI drop है यह आपको नया application मिल जाए जिससे आप जैसर कि आप इसका आपका transferring का file काम करता है यह से आपका काम करेंगा और आपको यहां पर दिखा जैते हैं जो इसका नया वाला theme से limitless का तो यहां पर आपको theme से जाना पड़ेगा हो जाएगा यह automatic आपको back भी नहीं करना पड़ेगा automatic आपको home page भी ले जाएगा तो इहां पर जो इसकी नया जो आइकन्स है जो messaging का यह नया है और जो site से था वह white color का जो थोड़ा सा खराब लगता है देखने में वह हटा दिया गया है कि उसके कारण यहां पर आपको बहुत अच्छी एक view मिलती है आइकन्स की और यहां पर gallery का जो logo है आइकन है वह change कर दिया गया है और यहां पर देख सकते हैं जो पहले से एपस था थोड़ा सा छ पहले सकते हैं इसका उतना animation है लेकिन हलका हलका सा है к को आर यहां पर इंग करने में और यहां पर यहां पर falls और now yamir नहीं ही मेरे ख्याल से, मैं उतना बढ़िया नहीं करता हूँ, जैसे कि आप split screen में जा रहे हो तो, काफी सारे apps से जो आपको support नहीं करते हैं, और ये बहुत ही fast है, जो पहले की experience आपकर करते होंगे, अगर आपने MIY 8 चलाया होगा तो आपको ये बहुत ही ज्यादा fast लगेग है, बस यही था, और कुछ था नहीं, बस वही जो highlight है था मैंने दिखा जिए speed screen वाला, और इसके MIY version दिखा जाते हैं आपको, आप यहाँ पडेटर में जाएंगे, तो यहाँ पर जो रिलाइटिंग फास्ट का था, उसका logo आ जाएगा, और यहाँ पर कोई करने MIY 9.1.0 stable, पर सही मिल जाता है, आपको यहाँ पर और कुछ नहीं मिलता है, उतना भी खास नहीं है मेरे हिसाब से, जैसे कि हम लोग सोचे थे कि बहुत ज़्यादा, बेस अबरिस्यों कि इसका वेट कर रहे थे, लेकिन ऐसे कुछ है नहीं, तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अ लेकिन आप इस सबका सपोर्ट रहेगा, तो इससे भी अच्छे अच्छे वीडियो में बनापनेगा, आज के लिए बस इतना ही, जै हिंद, जै भारत